सच छुपने नहीं देंगे आज मैं आपके साथ बात करूँगा आप सब लोगों ने देखा कि किस तरीके से मनी चार मई का एक वीडियो उजागर हुआ था बहुत दिन बाद संसत सत्र शुरू होने से गिन पहले जिसमें मनी पूर में कारगिल युद्ध के विजेता सुवेदार की पतनी और आदिवाशियों की बेटी को नगन करके प्रेट करके नंगा करके घुमाया गया था और इस संदर्ब में मनी पूर के मामले को लेकर विपक्ष के इंडिया गठ बंदनने संसत के अंदर क्युकि परधान मंत्री नरेंदर मोधी बिलकुन मोऊन थे इसको लेकर के मजबूर हो करके अभिश्वास प्रस्ताव लाना पड़ा न केवल मनिपूर के मामले में मोधी मौंते नर्यंदर मोधी संसद में भी हाजिर नहीं हो रहे थे और विपक्ष का सवाल बड़ा साफ था एक कि नर्यंदर मोधी मनिपूर कब जाएंगे देश के पर महतोपूर्ण सवाल एन बीडेन सिंग को मनिपूर के मुख्य मंत्री को कब हटाया जाएगा और तीसरा सवाल था कि परधान मंत्री असी दिन तक मनिपूर पर मौन क्यों रहे इस बात का इन सवालों का जबाब मनिपूर के मसले पर परधान मंत्री नर्यंदर मोधी को देन अब आप सब देस्वासियों जोना सोचा हुए देस्गा एक आईसा राज्या जह 150000 से ज्यादा लोगों की हत्य हो गई currently हो decisions गर जलाए गए हो साथomat हजार से ज्यादा लोग बेकर हो गए हो और जहां पाच हजार से जधा राइफल, लाइट मुशीन गने गोलिया लूटी गई हो जिर गोली लाइट मुशीन गनर। राइफल के शिकार जब कभी बनेंगे हमारे भारत के साइनिक बनने वाले हैं और यही नहीं कारगिल युद्ध में जो कारगिल की लड़ाई जीती गई है उसमें सुबेदार रहे उनकी पत्री को नंगा करके प्रेड करके बलात कार किया गया था आपको मालूम है कि आदिवासी लड़कियों का बलात कार किया गया था नंगा करके और सबसे बड़ी महत्वपूर्ण सवाल है इस पर परदान मंत्री को जबाब देना था परदान मंत्री के जबाब से पहले माननिया मुख्या मंत्री ग्रह मंत्री जी ने मोर्चा समाला सवाल मरीपुर पर थे लेकिन उनका जो आपने सुना होगा कि किस तरीके से ये तो कहा है कि असब्या बात है किसी भी कीमत पर कोई सब्या समाज ऐसी घटनाओं को बरदास्ट नहीं कर सकता है लेकिन बहुत बड़ी दो बातें एक ग्रह मंत्री ने कहा हम एन्बी रेम सिंग को इसलिए नहीं हटा रहे हैं क्योंकि चार मई से वहाँ पर मुख्य सचिप और डी जी पी को केंद्र सरकार ने बड़ी किया इसका मतलब बड़ा साफ है कि मणी पूर्व बले ही वहाँ एन्बी रेम सिंग मुख्य मंत्री है लेकिन वहाँ पर राजपाट ग्रह मंत्री की अगवाई में मोदी सरकार का चला है तो पहली बात ये कि क्या ये ग्रह मंत्री के माद्यम से नर्यंद्र मोदी जो वहाँ पर डी जी पर मुख्य सचिप को बदली करने के बाद क्या-क्या घटना करम हुए है चार मई को चार मई से लेकर के और ठीक मैं आपको बताना चाहता हूँ तीन अगस्त तक निरंतर हत्यारों की लूट पार चल रही है तीन अगस्त को भी बड़े पैमाने में वहाँ बंदुके लूटी गई है जिनकी संक्या तीन सो पैसर चासर ज्यादा है और अठाइस माई को पैसरी सज्जार चे ज्यादा गण लूटी गई है यह मैं आपको आकड़े चिल बिशले बता रहा हूँ क्योंकि ग्रहे मंत्री ने दावा किया कि मुख्यम मंत्री बहुत बढ़िया तरीके से हमारे हर बात को मान रहे जो हम चला रहे तब मैं यह कहना चाहता हूं कि कांग्रेश जो कह रही है और मणीपुर में जो आदिवासी कुकी समधाई के लोग मांग कर रहे हैं कि यन बीरेंशिंग को हटाया जाए तो यह पूरी सरकार नरेंद्र मोधी चला रहे हैं क्योंकि डी जी पियर मुख्य साचिप को चार तारीको केंदर से लिजा करके बदली कर दिया गया तब क्या कारण है कि चार मैं को यह सवाल देश-वासिग को करना चाहिए शेना के जवानों को करना चाहिए बूदपुर्फ साइन को करना चाहिए कि शेना के शुवधार की पत्री को नंगा करके परेड लगा करके बलातार के आ गया और उनकी यफायार दर्ज करने के लिए अठारा माई को लिखी सिकायत के बाद भी हम आपको बताते हैं कि पकी यफायार दर्ज करने में भी उननचास दिन लगे हैं और यही मामला वहाँ पर आदिवासी महलाओं के साथ भी है तो फिर केंद्र में नरेंद्र मोधी की सरकार और अमिसा फेल और असफ अल्हा डीजी पियर मुख्या सचिप को बदली करने के बाद भी ने वहाँ पर मेतेई के द्वारा कुकी समुदाई की महलाए सुरक्षित है और एक दूसरे के खून के प्यासे हो चुके हैं जिस पर कार राहूल गांदी ने बड़ी सत्य बाद कही कि जब हम वहाँ दोरे पर जा रहा था तब हमसे कहा गया कुकी समुदाई ने कहा अगर तुम्हारे साथ मेतेई का कोई सुरक्षा कर्मी होगा हम गोली मार देंगे और मेतेई समुदाई ने कहा कि तुम्हारे साथ ने लिए अगर कुकी समुदाई का कोई सुरक्षा कर्मी होगा हम गोली मार देंगे लेकिन सबसे बड़ी बात यह सोचने की है कि इनीकी मर्जी का मुख्य सची बटी जी पी लगने के बाद भी आज भी वहां हत्यारों की लूट पाड़ जारी है और मुकद्मे दर्ज करने में एक कोताई जो हो रही वहां आप सब के सामने है एक और सवाल उठाया गिया वो है कलाबती के विशे में जिसके घर पर 2008 में राहूल गांधी रुके थे कलाबती के दामाद ने तब आत्रवत्या की थी मैं एक आपको मेरा आइटिकल तब मैंने लिखा था और उसका मैंने लिखा था उसका हेडिंग है दैनिक भासकर में किसानों को सूथ और के चंगुल से कौन बचाएगा मैंने इसमें कलाबती का पुरा जिकर किया था और तब वहां के मुख्या मंतरी से लेकर के देश में परधान मंतरी मनमोशिंग जिका भी जिकर किया था और इस कलावति का अर्टिकल मैं इसलिए दिखा रहा हूं उनके विश्वे में दामात संजे के आखभत्या के बाद मैं ने लेक लिखा था यह करना चा रहा हूं कि क्या तुना कर रहे थे ग्रहब मंद्री मleton सेना के सुवेदार की पत्री को नगनकरकर के प्रेच लगाकर बलाद कार किया हो जहाँ पर पुलिस के रिजरब पुलिस से ले कर तमाम पुलिस के हतियार लाइड मसीन गने और गोली वारुद बहां मंत्री कर रहे हैं बहाँ पर मणीपूर की पुलिस असम रैफल के खिलाब मुकत में दर्ज करा रही है और कुक्की समधाई के लोग कर रहे हैं असम रैफल सिर्फ नाम है उसमें असम के लोग नहीं पूरे भारत के लोग असम रैफल में भड़ती होते हैं जो लोग शेना के इसे मैं जानते होंगे मैं साइनिक परिवार चाहूं इसलिए दावा कर रहा हूं और कुक्की समुदायों के लोग कर रहें कि असम रैफल रहनी चाहिए तब यह बात जो राहूल गांदी ने कहीं कि एक दुसरे के खून के प्यासे हो गए हैं वहाँ पर एक मनिपुर में दो समुदायों के दो हिस्टे कर दिये गए लेकिन इसके पीछे की क्रोनलोजी को समझना पड़ेगा क्या क्रोनलोजी है एक बड़ी रिपोर्ट आ रही है कि 6 जीलों की 66,000 हेक्टियर जमीन अदानी को पामयल के उत्पादन के लिए दिया जानी है जिस पर कुक्की समुदाय क आधानी के लोग रहते हैं तो क्या ये सध्यंत्र तो नहीं है कि आदानी को उस जंगल के इसके को नहीं कर रही है एक बड़ा कारण यह हो सकता है कि नर्यंद्रमोदी इसलिए मनिपूर नहीं गए। यही बड़ा कारण हो सकता है कि अध्यानी के चहते नर्यंद्रमोदी असी दिन तक मनिपूरपन मा नहीं बोले। यही कारण हो सकता है कि अभिस्वास परष्टाओं के बीच में नब्बे मिनट तक जब एक सब्द मनिपूर नहीं बोला विपक्स ने बहिसकार किया। उसके बाद मनिपूर पर चार मिनट बोले। और चार मिनट में क्या बोले। यह मनिपूर की मा बहनो ये सदन और पूरा देश आपके साथ है एक दिन सांति का सूरा जरूर उगेगा। लेकिन यह नहीं कहा कि जो हत्यार की लूट हुई है उस पर नरेंदरमोदी की सरकार क्या कर रही है क्योंकि DGP और मुक्य सची भी नरेंदरमोदी की सरकार के इस सारे पर ग्रहे मंत्री ने वहाँ पर तैनाथ करा है च्छाए लाग से ज़्यादा गोली बारुज लूटी गोलिया लूटी गई है उसके लिए क्या कर रहा है जिन आट सो नो सो दंगाईयों नगन करके कारगिल युद्र के लड़ा का सुबेदार की पत्री को नंगा करके प्रेट निकाल करके बलाद कार किया जिनने उनने साल के और 56 साल के आदमी को उसके बेटे को शिले मार दिया जो अपनी बेटी और बेहन की हिपाज़त के लिए 20 साल की बेटी को नंगा प्रेट करने बलाद कार से बचाने का प्रियास कर रहे थे उनके विश्यमी क्या करा जा रहा है तब मैं यह कहना चाहता कि यह जो ताना साही रवया आपने देखा किस परकार मीजोरम में भी हमारे देश में सेना पर विराजिति करने की बात आई है 1966 का मैं चिकर कर रहा मेरे प्यारे देशवासियों जो सेना में और सेना में रह चुके और सेनिक परिवारों से हो 1966 में मीजोरम को स्वतंतर लगे ना की मदद के लिए वाई शेना गई थी और मैं यह कहना चाहता हूँ कि नरवंद्र मोदी संचत के अंदर एक और विलाव कर रहे थे वह बिलाव था भारत के तीन ुस्षे के यह देश के साथ गढ़दारी है भारत के दो देश्य वें थे पाकिस्तान और हिंदुस और बधाई देना चाहता हूं इंद्रा जी ने 1971 में पाकिस्तान के दो हिस्से किये और मोधी ने दावा किया था कि मैं बंगलादेश के गठन के समय रहा हूं तो नालाएक आदमी एक तरफ बिलाव करता है कि पाकिस्तान के दो तुकड़े क्यों कर दिये और दूसरी तरफ कह है कि मैं तो उसका साक्षी रहा हूं मैं एक और आर्टिकल आपको दिखाता हूं मेरा कल्ब तरु में प्रकाशी दुआ था यह मैं 30 जुलाई 2014 का है यह आर्टिकल मैं आपको इसलिए बताना चाहता हूं कि हमारा देश आप सब लोगों को सोचना चाहिए और मैं दावे के स सरनदर मौदी इस पूरे देश को एक मौबाइल से संचल करें ओलाई गयी और मीटिंग में देश के के केम्डर के सबी मंत्रान गे सचिवों को अब्गत रहा हूं और जो संदेश उस मौबाइल के बात्लिय में केंद्रे में बैठ ये सरकार के सचिप उसी फायल को उसी काम को करते हैं जैसे आप मुझे बताइए कि जब 15 जून 2020 को हमारे देश में गलवान घटी में जवानों की हत्या कर दी गई थी उसके बाद क्या क्या बोलना है जवानों की चितना जल लही थी और देश का परधान मं मंतरी चीनी बैंक से 75,000 करोण अमेरिकी डालर का करजा ले रहा था और करजा लेने के बाद हमारे देश का परधान मंतरी आल पार्टी मिटिंग बोलाकर किस तरीके से आप सब ने देखा क्या बोले थे परधान मंतरी ने कहा ना कोई घुसा है ना घुसाया ना हमारी सीमा पर किसी का कब जा है ठीक उसी तरीके थे जिस तरीके से खुपिया एजेंसी की रिपोर्ट खारिज करके पुलवामा में 40 जवानों के हत्या कराने के बाद परधान मंतरी अपने बन में मैं क्या करता हूँ वहां एक विदेशी के साथ में वीडियो शूटिंग करा करके मौ कर दिया तो फिर हत्यारों को लुटाने का खेल की हूँ जिस तरीके से गलवान में पुलवामा में जवानों को माराने का खेल की हूँ यह सवाल भी आपको करना चाहर आखरी बात है 66,000 हेकर एक्टियर जमीन लुटवा करके पामोलिन के उत्पादन के लिए अदानी को देने के लिए कुकी समुदाए आदिवाशियों को गैर आदिवाशियों को आदिवाशियों से लड़ाने का स्टेंटर है